Hello friends, welcome to Ssc coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे घड़ी के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की। दोस्तों घड़ी के ये प्रश्न railway NTPC group D के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अंत तक वीडियो को देखेंगे दोस्तों तो कुछ ना कुछ नया सीखने को आपको जरूर मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है आपका, आठ और नौ के बीच कितने बजे घड़ी की दोनों सुई आठ से बराबर दूरी पर होंगी? कहाँ से पूछा दोस्तों? आठ से। अब मैं यहाँ पर आपको एक बात पहले ही कंफर्म कर देता हूँ कि यहाँ पर आठ और नौ के बीच की बात कही गई है, ठीक है, आठ और नौ के बीच की बात कही गई है और उसने पूछा क्या है, आठ से बराबर दूरी पर। वो नौ से बराबर दूरी पे भी तो पूछ सकता है। समझ में आ रही है बात? तो देखिए, चाहे पहले वाले टाइम से बराबर दूरी पर पूछे, चाहे बाद वाले टाइम से बराबर दूरी पर पूछे, दोनों ही बातें बताऊंगा आपके लिए, ठीक है। इतनी बात समझ में आई? तो इसके लिए ट्रिक रहती है, वो क्या रहती है उसे आप लिख लीजिए। साठ डिवाइड में रखेंगे तेरह इंटू क्या होता है दोस्तों, लोअर लिमिट। लोअर लिमिट ये होता है। लोअर लिमिट का मतलब क्या है, पहले वाले समय क्या है आठ, और आठ से ही पूछ रहा है, तो इसके लिए क्या लिखेंगे, लोअर लिमिट। लोअर लिमिट मतलब आठ और नौ में लोअर कौन सा है, आठ आपका लोअर है, ठीक है। तो देखिए साठ रखेंगे बटे में तेरह इंटू क्या करेंगे, आठ से पूछ रहा है, आठ से मतलब पहले वाले टाइम से पूछ रहा है, तो गुने आठ कर देंगे, ठीक है दोस्तों। पहले वाले टाइम से पूछ रहा है तो आठ रखेंगे। अगर बाद वाले टाइम से पूछेगा तो क्या करना है वो भी मैं आगे बताऊंगा, वीडियो को अंत तक देखिए बस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, साठ बट्टे तेरह हो गया, इंटू लोअर लिमिट भी हो गई। अब क्या करेंगे, आठ का मल्टीप्लाई कर लो पहले साठ से, आठ का जीरो में करेंगे तो जीरो ही रहेगा, आठ छिंग अड़तालीस मतलब चार सौ अस्सी हो गया, डिवाइडेड बाई कितना है दोस्तों, तेरह है। अब मैं तेरह से इसमें डिवाइड करूंगा तो कितनी बार कटेगा दोस्तों, इसे हम कटाएंगे तो ये कटेगा तेरह तिरी छब्बीस, तेरह तिरी उनतालीस, तीन बार में कट गया उनतालीस, ठीक है। अड़तालीस में से उनतालीस तक कट गया, कितना बचेगा नौ, नौ में जीरो जोड़ेंगे तो नब्बे, तेरह से काटेंगे तेरह छिंग अठहत्तर तक कटेगा। अब नब्बे में से अठहत्तर तक जब कट गया तो कितना बचेगा दोस्तों, आप कहेंगे सर बारह बचेगा, और बटे में दोस्तों कितना रहेगा तेरह। क्लियर? तो छत्तीस से ही बारह बट्टे तेरह हो जाएगा आपका आंसर। लेकिन बस इसमें करना क्या है, आठ से पूछा है ना, आठ से पूछा है तो पहले इसमें क्या लगा देंगे, आठ लगा देंगे। आठ बजकर छत्तीस मिनट बारह सही तेरह बट्टे, ठीक है दोस्तों। अब ये किस ऑप्शन में ये मैच कर लीजिए, ये दोस्तों दे रखा है डी ऑप्शन में, तो ये डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। अगर किसी की समझ में नहीं आया तो कोई बात नहीं, देखिए यहाँ पर मैंने पहले से ही घड़ी बनाई हुई है आपको समझाने के लिए। यहाँ पर क्या कह रहा था, आठ और नौ के बीच कितने बजे, घड़ी की दोनों सुई आठ से बराबर दूरी पर होंगी। आठ से बराबर दूरी का मतलब है कि एक सुई यहाँ पर होगी आठ से और एक सुई दोस्तों कहाँ पर होगी, यहाँ पर। तो आठ से ये ऊपर जितनी दूरी पर होगी उतनी ही दूरी पर दोस्तों ये घंटे वाली सुई होगी, उतनी ही दूरी पर मिनट वाली सुई। ठीक है दोस्तों, जैसे मान लीजिए आठ से आठ से दो मिनट ऊपर है घंटे की सुई, तो घंटे की सुई से दो मिनट ऊपर होगी मिनट की सुई, बराबर होंगी एकदम। वो चीज़ पूछी गई है। तो इस चीज़ के लिए क्या होगा, आपको ट्रिक मालूम हो गई। ठीक है, अगर पहले वाले समय से पूछा जाएगा तो पहले वाले समय से मल्टीप्लाई कर देंगे, बाद वाले समय से पूछा जाएगा तो उसके लिए मैं आगे बताऊंगा, वो भी क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं सभी की समझ में अच्छे तरीके से प्रश्न आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, तीन और चार के बीच कितने बजे घड़ी की दोनों सुई तीन से बराबर दूरी पर होंगी? तीन और चार के बीच की बात कर रहा है और कितने से बराबर पूछ रहा है, तीन से। तीन से मतलब पहले वाले टाइम से। तो मैंने अभी अभी क्या बताया, साठ बट्टे तेरह रखना है और मल्टीप्लाई दोस्तों क्या करना है, जब पहले वाले समय से पूछा जाएगा तो लोअर लिमिट, तो लोअर लिमिट तीन से छोटी है दोस्तों, तीन आपकी छोटी लिमिट है और तीन से ही पूछा जा रहा है तो तीन ही रखेंगे। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई। अगर चार से पूछा जाता तो उसके लिए अलग है, उसके लिए मैं आगे बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए साठ का मल्टीप्लाई अगर हम जब तीन में करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः त्रिक का अठारह मतलब एक सौ अस्सी हो जाएगा और बटे में दोस्तों कितना रहेगा, तेरह। तो जब हम इसे कटाएंगे तो दोस्तों कितनी बार में कट जाएगा, तेरह एक कम तेरह कटेगा, अठारह में से तेरह कट गया, कितना बचेगा पाँच, पाँच में जीरो जोड़ेंगे पचास, तेरह त्रिक का उनतालीस कटेगा, कितना बचेगा ग्यारह, ग्यारह ऊपर तेरह नीचे, ये आपका आंसर हो गया। अब देखिए तीन से पूछा गया तो इससे पहले बस आप तीन लगा दीजिए, तीन तेरह ग्यारह बट्टे तीन, ये आपका आंसर हो गया। तीन तेरह ग्यारह बट्टे तीन, तीन तेरह ग्यारह बट्टे तेरह, ये किस ऑप्शन में, बी ऑप्शन में। ये क्या आ गया, बी ऑप्शन आपका आंसर आ गया। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई। तीन और चार के बीच में कह रहा है, तीन और चार में छोटी संख्या क्या है, तीन, और तीन से ही जब पूछ रहा है तो क्या करेंगे, छोटी संख्या से ही मल्टीप्लाई कर देंगे। सभी की समझ में बात आ गई। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, आठ और नौ के बीच कितने बजे घड़ी की दोनों सुई नौ से बराबर दूरी पर होंगी। अब देखिए यहाँ पर आठ और नौ के बीच की बात कर रहा है और कहाँ से पूछा है, नौ से बराबर दूरी, मतलब बाद वाले समय से कह रहा है दोस्तों। अभी अभी जो हमने प्रश्न देखे हैं उसमें देखा है जो पहले वाले समय से पूछता है, यहाँ पर पूछ रहा है बाद वाले समय से। तो इसके लिए दोस्तों क्या तरीका है, बस थोड़ा सा चेंज है। साठ बट्टे तेरह हम करते हैं मैंने बताया साठ बट्टे तेरह रखेंगे। इंटू क्या करते हैं, जब छोटी वाली संख्या से पूछा जाता है तो छोटी संख्या से हम क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई। लेकिन जब बड़ी संख्या से पूछा जाता है बाद वाली से, तो उससे क्या करते हैं, उससे मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस उसमें एक और कर देंगे जब बाद वाली से पूछा जाए बड़ी संख्या से। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ये क्या हो जाएगा, साठ बट्टे तेरह, नौ में एक जोड़ेंगे ये हो जाएगा दस। अब सोलह का मल्टीप्लाई कर दो दोस्तों, यहाँ पर साठ है, सोलह नहीं है दोस्तों, साठ है ये वाला, ये एक गलती से लिख गया, साठ है। अब साठ का मल्टीप्लाई दस से कर दो कितना हो जाएगा, छः सौ हो जाएगा। बट्टे में तेरह है, तेरह से इसे डिवाइड कर दो कितनी बार में जाएगा, तेरह चौके बावन जाएगा, आठ बचेगा अस्सी, तेरह छिंग अठहत्तर तक जाएगा, दो बचेगा, दो ऊपर लिख दीजिए, तेरह नीचे, छियालीस दो बट्टे तेरह। अब कहाँ से पूछा गया था इसे देखिए, कहाँ से पूछ रहा था दोस्तों, ये यहाँ पर पूछ रहा था नौ से। कहाँ से पूछ रहा था, नौ से पूछ रहा था। लेकिन जो टाइम आएगा आपका दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन में वो पहले वाला टाइम दे रखा है आठ, पहले वाला टाइम ही तो दे रखा है आठ, तो यहाँ पर पहले वाले टाइम से ही टाइम दिखाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। जैसे यहाँ पर मैं घड़ी बना लूँ, ये बारह होता है, ये छः होता है, ये तीन और ये नौ, यहाँ सात, यहाँ आठ। आपसे क्या पूछा था, आठ और नौ के बीच, तो एक सुई यहाँ पर, एक सुई यहाँ पर, इनके बीच में नौ से पूछ रहा है, मतलब पीछे से पूछ रहा है, ऐसा करके नीचे की तरफ। आठ से पूछेगा तो ऊपर की तरफ और नौ, नौ से पूछ रहा है तो नीचे की तरफ। तो नीचे की तरफ पूछ रहा है तो जो समय होगा वो आठ बजे से ही तो लगेगा, चाहे आठ बजकर पैंतालीस मिनट हो रहे हों, चाहे चौवालीस मिनट, चाहे तैंतालीस मिनट, आठ और नौ के बीच में तो कुछ भी समय हो सकता है। आठ बज के पैंतालीस भी, चौवालीस भी, तैंतालीस भी, बयालीस भी हो सकता है। तो आठ बजे से ही तो समय दिखाएगा वो। तो आठ बजकर छियालीस मिनट दो बट्टे तेरह, बी ऑप्शन आपका सही आ गया। बात आ गई दोस्तों सभी की समझ में। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक और दो के बीच कितने बजे घड़ी की दोनों सुई दो से बराबर दूरी पर होंगी? क्लियर दोस्तों, कितने से बराबर दूरी पर कह रहा है वो? वो कह रहा है कि दो से बराबर दूरी पर होंगी। ठीक है, दो से मतलब दूसरी वाली संख्या से। तो देखिए साठ बट्टे तेरह मल्टीप्लाई क्या कर देंगे, दो कर देंगे, क्योंकि दूसरे वाले समय से पूछ रहा है, और जब दूसरे वाले समय से पूछता है तो क्या कर देते हैं उसमें प्लस वन। ठीक है, तो साठ बट्टे तेरह इंटू कितना हो जाएगा, दो और एक तीन। साठ का मल्टीप्लाई मैं यहाँ तीन से करूँगा तो कितना हो जाएगा, आपको मालूम है एक सौ अस्सी हो जाएगा, बट्टे में तेरह। और इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह सही ग्यारह बट्टे तेरह आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तेरह सही ग्यारह बट्टे तेरह। लेकिन दो से पूछा है, कोई बात नहीं, समय से पहले वाले से ही दिखाएगा, मैंने अभी समझाया। तो एक बज के समय दिखाएगा, एक बज के तेरह सही ग्यारह बट्टे तेरह, एक बज के तेरह सही ग्यारह बट्टे तेरह, डी ऑप्शन में दे रखा है, ये आपका आंसर हो जाएगा।
बात आ गई दोस्तों सभी की समझ में। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका, देखिए दोस्तों चार प्रश्न करा दिए और ये छठा प्रश्न है, तो पांचवा प्रश्न कहाँ गया? इसके बाद में जो पांचवा प्रश्न होगा उसे आप जरूर देखिएगा, वो प्रश्न मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगा। ठीक है दोस्तों, देखिए घड़ी की मिनट की सुई कितने मिनट से घंटे की सुई को दोबारा मिलाती है? घड़ी की जो मिनट की सुई होती है वो कितने मिनट से घंटे की सुई को दोबारा मिलाती है? जैसे मान लीजिए घड़ी में बज रहे हैं बारह, तो बारह बज रहे हैं दोस्तों, तो घंटे की सुई और मिनट की सुई कहाँ पर होंगी? एक के ऊपर होंगी, मतलब बराबर पर होंगी। अब देखिए जब मिनट की सुई यहाँ से बढ़ती बढ़ती आएगी, बढ़ती बढ़ती आएगी, बढ़ती बढ़ती घूम के आएगी, पूरा एक तीन सौ साठ डिग्री यूँ करके घूम कर आएगी बारह पे, मिनट की सुई बारह से स्टार्ट हुई और पूरी घूम के फिर से बारह पे आएगी तो एक घंटा हो जाएगा, और एक घंटा हो जाएगा तो तब तक घंटे की सुई दोस्तों कहाँ पर आ जाएगी? एक पर आ जाएगी। आ जाएगी या नहीं आ जाएगी? आ जाएगी एक पर। जब बारह बज रहे थे तो घंटे की सुई और मिनट की सुई दोनों बारह पे थी, ठीक है। और जब मिनट की सुई ने पूरा एक घंटा घूमा, पूरा साठ मिनट घूमा, तो घंटे की सुई एक पर आ गई, लेकिन साठ मिनट में मिला नहीं पाई। साठ मिनट में दोस्तों मिला नहीं पाई। और साठ मिनट मिलाने के लिए क्या होगा दोस्तों, जो मिनट की सुई साठ मिनट पूरी घूम चुकी है वो यहाँ पर और घूमेगी एक पर आने के लिए, एक पर आने के लिए और घूमेगी पाँच मिनट, तो हल्का सा थोड़ा सा जो घंटे की सुई है वो भी इधर खिसकेगी। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ फॉर्मूला क्या होता है, साठ बट्टे पचपन इंटू कितना दोस्तों, साठ बट्टे पचपन, और यहाँ पर क्या होता है साठ, क्योंकि साठ घूमती है। अब इसको फॉर्मूले को छोड़िए, इस फॉर्मूले को छोड़िए, मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ। इस क्वेश्चन को आप डायरेक्ट याद रखना कि घंटे की सुई को मिनट की सुई दोबारा कब मिलाती है, डायरेक्ट याद रखिएगा। डायरेक्ट मैं इसका आंसर बता रहा हूँ, पाँच सही पाँच बट्टे ग्यारह मिनट के बाद में मिलाती है। क्लियर दोस्तों, पाँच देखिए पैंसठ मिनट पाँच बट्टे ग्यारह मिनट के बाद मिलाती है। पैंसठ मिनट दोस्तों कैसे हो गए, साठ मिनट तो ये पूरे हो गए, यहाँ घूम गए, फिर एक पर आई पैंसठ मिनट, पा-, पाँच मिनट और आई तो पैंसठ मिनट हो गई। और जब पाँच मिनट घं-, मिनट की सुई घूमी तो हल्का सा घंटे की सुई भी घूमेगी, फिर और घूमेगी मिनट की सुई, तो उसमें क्या होता है पाँच बट्टे ग्यारह मिनट का समय और लगता है। तो पैंसठ से ही पाँच बट्टे ग्यारह मिनट के बाद आपको मिनट की सुई घंटे की सुई को दोबारा मिलती है। ये याद रखिएगा, मौखिक क्वेश्चन है। कितने भी बार घुमा लो घड़ी को, कितने भी बार, ये दोनों आपस में कब मिलेंगी, एक के ऊपर एक कब मिलेंगी, इतने मिनट के बाद मिलेंगी। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है, तीन और चार के बीच कितने बजे घड़ी की दोनों सुई चार से बराबर दूरी पर होंगी? मैंने अभी अभी बताया था कि पांचवा जो प्रश्न है वो दोस्तों मैं आपके लिए दूंगा घर के लिए, मतलब होमवर्क के लिए। तो ये प्रश्न दोस्तों आपके लिए होमवर्क है। इसका आंसर आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में क्या होगा। चार ऑप्शन है आपके पास। इस तरह के प्रश्न अभी अभी मैंने आपको कराए हैं, तो करने में कोई भी परेशानी नहीं आनी चाहिए। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, तो आप अभी के अभी पाँच सेकंड में इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दे देंगे। तो मैं आपके कमेंट का इंतजार कर रहा हूं, आपके आंसर का इंतजार कर रहा हूं कमेंट बॉक्स में। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर आप मुझे बताइए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।